आप सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, प्रिपरेशन आप लोगों की बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फिलहाल आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं 10 Most Important Superfluous Expressions के बारे में। ये सुपरफ्लुअस जो टर्म्स हैं आपको बहुत सारे एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगे। वैसे तो बहुत सारे हैं, किस दिन पूरा कंप्लीट चैप्टर भी पढ़ाएंगे, पूरा कंप्लीट एक ही बात, ये सुपरफ्लुअस ही हो गया है ना। कंप्लीट का मतलब भी कंप्लीट होता है और पूरा का मतलब भी कंप्लीट होता है। तो यही बेसिकली सुपरफ्लुअस एक्सप्रेशन है। कहने का मतलब कुछ कई बार हम क्या करते हैं, अनावश्यक शब्दों का यूज़ करते हैं। देखो फ्लो में हम जैसे मैंने अभी कर दिया, अब बोलचाल की भाषा में तो चीज़ें चल जाती हैं कि आप दो जो रिपीटेटिव वर्ड्स हैं उनको साथ में आप यूज़ कर दे रहे हैं, बोलचाल के में चल जाता है, हम भी फ्लो फ्लो में बोल देते हैं। लेकिन एग्जामिनेशन में ये चीज़ नहीं चलती है, नेगेटिव मार्किंग हो जाती है। और हम कोशिश करेंगे कि बोलचाल की भाषा में भी ना बोलें, है ना। याद आ जाए तो ठीक है, वरना बोलचाल की भाषा में क्या ही दिक्कत है, ये सुन लो। लेकिन एग्जामिनेशन में तो इसका याद आना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने कहा वैसे पूरा कंप्लीट, वैसे कंप्लीट चैप्टर है, लेकिन अभी हम कुछ इंपॉर्टेंट ही पढ़ने जा रहे हैं। होते क्या है सर, सुपरफ्लुअस का मतलब होता है मोर देन रिक्वायर्ड, मतलब जितने की ज़रूरत है उससे ज़्यादा। हिंदी में कहें तो अनावश्यक या फिर अनावश्यक शब्दों का यूज़। इसे दूसरे नाम से भी जानते हैं, रिडंडेंट के नाम से भी जानते हैं। मैं यहाँ लिख दूँ यहाँ पे redundant, R E D U N D A N T. Redundant का मतलब भी यही होता है, अनावश्यक शब्दों का यूज़। जैसे कज़न सिस्टर एक टर्म है, अब ये टर्म नहीं होती, हम बहुत बार बोलते हैं ये मेरी कज़न सिस्टर है, ये मेरा कज़न ब्रदर है, जबकि कज़न का मतलब अपने आप में ही चचेरा भाई या चचेरी बहन, चचेरा ही होता है ना हिंदी में, जो भी है। चलो, तो कज़न बेसिकली अपने आप में ही कज़न ब्रदर और कज़न सिस्टर होता है। इसके साथ हम सिस्टर और ब्रदर लगाते नहीं है, सिंपल बोलेंगे ये मेरा कज़न है। अब आपके माइंड में आ रहा होगा सर कि अगर मुझे बोलना हो कि ये मेरा भाई है और वो कज़न है, और ये मेरी बहन है और वो कज़न है, तो मैं कैसे डिफ्रेंशिएट करूँगा? तो आप सिंपल तौर पे बोलेंगे ही इज़ my cousin या फिर she is my cousin, है ना। तो ही शी करके आप रेफर करेंगे, ऐसे नहीं बोलेंगे he is my cousin brother, she is my cousin sister, ऐसे नहीं करेंगे, ध्यान रखिएगा। तो मैं बता रहा हूँ कि सुपरफ्लुअस होते क्या हैं, अभी सीखेंगे कौन कौन से हैं। जैसे रिपीट का मतलब होता है फिर से दोहराना, और अगेन का मतलब भी वही होता है। तो रिपीट अगेन दो बार बोलने की क्या ज़रूरत है, सिर्फ रिपीट बोलिए। जैसे मैंने कहा could you please repeat again the question, तो गलत हो गया ना, could you please repeat the question, again शब्द नहीं आ सकता। तो ऐसे 10 Most Important Superfluous Expressions हम लोग सीखने जा रहे हैं। सबसे पहला है रीइम्बर्स, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। रीइम्बर्स का मतलब होता है टू पे बैक समथिंग, मतलब आपने कोई चीज़ खर्च कर दी है और आपको अब वो वापस मिल रही है, तो पैसा आपको वापस मिल रहा है, रीइम्बर्स। एग्जाम्पल के तौर पे मैं समझाऊं तो आपको कंपनी वाले कहते हैं, जैसे आप रहते हो दिल्ली में और कंपनी, आप जिस कंपनी में काम करते हो आपको कंपनी वाले कहते हैं भाई तू बैंगलोर आ जा, अभी मीटिंग है। तो आपने कहा भाई पैसे भिजवाओ, कैसे आऊँ? तो वो बोले फ्लाइट से आ जाओ। तो एक काम कर, अपने पैसा भी खर्च करके आ जा, बाद में जब सैलरी आएगी तो हम तेरे को रीइम्बर्स करवा देंगे।
तो वो जो फ्लाइट का पैसा है वो सैलरी के साथ आपको पे बैक कर रहे हैं, वापस दे रहे हैं, तो वापस देना रीइम्बर्स करना, यस और नो। ऐसा आप उसमें भी देखते हैं, हेल्थ इंश्योरेंस के अंदर होता है, आप अपनी तरफ से पहला पहले खर्चा कर देते हैं और बाद में फिर जो इंश्योरेंस वाले होते हैं आपको रीइम्बर्स करते हैं, वो पैसा वापस देते हैं, पे बैक करते हैं, क्योंकि आपने इंश्योरेंस लिया हुआ, प्रीमियम भरते हैं। तो रीइम्बर्स एक टर्म है जिसके साथ हम लोग बैक टर्म का यूज़ नहीं करते, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्योंकि इसका मतलब भी पे बैक होता है, तो Superfluous हो जाएगा। बहुत बार हम यूज़ कर देते हैं, सिंपल बोलेंगे reimburse him for his travelling expenses, ना कि रीइम्बर्स बैक। सबसे पहला, सबसे इंपॉर्टेंट। दूसरा है फॉरेन इंपोर्ट्स। बहुत बहुत बार बोलचाल की भाषा में फ्लो फ्लो में हम लोग यूज़ करते हैं फॉरेन इंपोर्ट्स, जबकि फॉर देखो इंपोर्ट्स का मतलब क्या है, बाहर से मंगाई हुई कोई चीज़, तो ऑलरेडी जब वो फॉरेन है तो फॉरेन लगाने की क्या ज़रूरत है। एक्सपोर्ट मतलब हमारे देश से आप बाहर एक्सपोर्ट कर रहे हो, लेकिन इंपोर्ट ऑलरेडी फॉरेन कंट्री से ही होता है, इंपोर्ट तो बाहर से आता है ना, तो उसमें फॉरेन ऑलरेडी होता ही है, तो खाली इंपोर्ट्स बोलते हैं, फॉरेन इंपोर्ट्स नाम का कोई टर्म नहीं होता। तो ऐसे बोलेंगे cheap imports from Eastern Europe, कोई सस्ता सामान मंगाया है ईस्टर्न यूरोप से, ना कि चीप फॉरेन एक्सपोर्ट्स, गलत टर्म है। अगला आपके सामने इक्वली एज गुड एज, बहुत बार एरर भी देखा जा चुका है, बोलचाल की भाषा में भी इसे हम गलत बोलते रहते हैं, इक्वली एज गुड एज। इस बात को समझिएगा कि जो इक्वली है इसका मतलब भी उतना ही जितना ही होता है, और एज गुड एज का मतलब भी उतना ही जितना ही होता है, दोनों का मतलब सेम है। तो आप दो दो शब्दों को एक साथ क्यों यूज़ कर रहे हो? तो आप सिंपल बोलो एज गुड एज, उतना ही जितना ही। जैसे यूज़ दिस टूथपेस्ट, आप ये वाली टूथपेस्ट को यूज़ करो, it is equally as good as that fancy brand you usually buy. जो तुम बहुत महंगा ब्रांड खरीदते हो ना, ये वाला टूथपेस्ट उतना ही बढ़िया है जितना कि जो तुम खरीदते हो वो बढ़िया है। तो उतना ही जितना ही, इक्वालिटी को शो जब ये टर्म अपने आप ही करता है, इसका मतलब ही उतना ही जितना ही होता है, तो दोबारा ये उतना ही जितना ही इक्वली बोलना ज़रूरी है क्या? तो दोनों में से एक ही टर्म यूज़ होता है, ठीक है। अब आप सोचोगे क्या सिर्फ एज गुड एज लगा हटा के खाली इक्वली लिख दें क्या, इट्स इक्वली, तो आगे फिर आपको कुछ बोलना पड़ेगा, इक्वली गुड बोलना पड़ेगा। समझ में पॉइंट आ रहा है? लेकिन कोशिश करिए कि इक्वली एज गुड एज के साथ ना यूज़ करके बस एज गुड एज ही यूज़ करें, क्योंकि ऐसा ही एरर देखने को मिलता है और यही हम फ्लो फ्लो में गलत बोलते हैं, ठीक है। दोनों एक साथ नहीं आएगा, रिडंडेंट है। अगला है अनएक्सपेक्टेड सरप्राइज। अरे सरप्राइज अपने आप में ही अनएक्सपेक्टेड होता है ना, तो आप ऐसा कैसे बोल सकते हैं कि अनएक्सपेक्टेड सरप्राइज? सरप्राइज का मतलब है कि आपको पहले पता ही नहीं था, अचानक से आपके सामने आपको पार्टी मिली, आपको कोई गिफ्ट मिला, यस और नो, तो वो ऑलरेडी अनएक्सपेक्टेड होता है। तो दोनों टर्म आप यूज़ नहीं कर सकते, सरप्राइज के साथ अनएक्सपेक्टेड नहीं आता, खाली सरप्राइज बोलेंगे। There are a lot of surprises for all of you, ना कि अनएक्सपेक्टेड, ठीक है।
एक्सीड का मतलब होता है किसी लिमिट से ज़्यादा, और मोर देन का मतलब भी तो यही होता है किसी लिमिट से ज़्यादा। तो एक्सीड के साथ मोर देन का यूज़ नहीं करते हैं, Superfluous है। Research budget exceed seven million a year, सात मिलियन से ज़्यादा हो रहा है, आठ जा रहा है, नौ जा रहा है, तो मोर देन नहीं बोलेंगे। क्लियर, यस और नो? तो research budget exceed seven million a year, ना कि एक्सीड मोर देन बोलेंगे, ठीक है। मोर देन का मतलब भी ज़्यादा, एक्सीड का मतलब भी ज़्यादा। ये तो कभी कभार मेरे मुंह से भी फ्लो फ्लो में निकल जाते हैं। एक नाउन वाली वीडियो बनाई हुई है, उसमें मेरे मुंह से निकल गया था। अब कुछ बच्चे लिखने लगे नीचे, अरे तुम्हें तो बेसिक फंडामेंटल का ही नहीं पता है, ये तो Superfluous है, तुम बेसिक और फंडामेंटल को साथ में कैसे बोल सकते हो, क्या तुम इंग्लिश पढ़ाओगे? अरे मैंने बोला ना भाई, फ्लो फ्लो में क्या होता है, बोलचाल की भाषा में चीज़ें निकल जाती हैं, क्या ही दिक्कत हो गया। बोलचाल की भाषा में तो हम इतनी इंग्लिश की पूरी टांग खींच देते हैं, उसको ऐसे पूरा गला घोट देते हैं, वो चीज़ें चल जाती हैं। कभी फ्लो में कोई टीचर कोई चीज़ गलत बोल देते ना भाई ना, इसने कैसे बोल दिया, क्या पढ़ाएगा हमको ये इंग्लिश, है ना, ऐसे हो जाते हैं कुछ बच्चे। तो भाई थोड़ा सा चिल रहा करो यार, इतना सीरियस लेने की क्या ज़रूरत है चीज़ों को। तो बेसिक फंडामेंटल दोनों टर्म साथ में नहीं आते, क्योंकि फंडामेंटल का मतलब भी बेसिक होता है और बेसिक का मतलब तो बेसिक होता ही है भाई। फंडामेंटल का मतलब भी एलिमेंट्री और बेसिक का मतलब भी एलिमेंट्री, तो या तो बेसिक यूज़ करो या फंडामेंटल यूज़ करो, you can not use both term simultaneously. Yes और नो? पक्का? अब इसमें भी कुछ Superfluous हो गया क्या? खैर चलो आओ, तो बेसिक और फंडामेंटल साथ साथ नहीं आएगा। You need to make fundamental changes to way in which to the way in which we treat our environment. तो कुछ uh, ज़मीनी लेवल पे है ना, कुछ एलिमेंट्री लेवल पे आपको चेंजेस करने की ज़रूरत है, जिस तरीके से हम एनवायरनमेंट को हम ट्रीट करते हैं, ठीक है, जिस तरीके से हम बेसिकली वाटर को ट्रीट करते हैं या फिर बात करें पोल्यूशन की हम बात करें, है ना, उसको ट्रीट करते हैं, तो बेसिक लेवल पे चेंज करने की चीज़ों को ज़रूरत है। तो या तो बेसिक या फंडामेंटल एक ही टर्म आएगा। अगला है कावर्ड, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एरर देखने को मिला SSC में भी, बैंक में भी, एनडीए में, सीडीएस में, हर जगह आपको देखने को, सीपीओ में भी। कावर्ड मैन, क्या है ये कावर्ड मैन? देखो भाई, कावर्ड जो होता है ना, अपने आप में एक नाउन होता है, ठीक है, ये अपने आप में एक नाउन होता है। आप इसके आगे मैन लगा दोगे तो ये क्या हो जाएगा, मैन आपका नाउन हो गया और कावर्ड फिर आपका एडजेक्टिव बन गया, जबकि गलत हो गया। कहने का मतलब कावर्ड का मतलब ही होता है एक, एक कायर इंसान, ऑलरेडी इसके अंदर मैन होता है, तो आप ऐसे इसके साथ मैन यूज नहीं करते, सिंपल बोलेंगे ही इज अ कावर्ड, या फिर बोलेंगे he is a cowardly man. Sir ये क्या चक्कर है, he is a cowardly man? समझा देता हूँ। कवर्डली जो होता है वो एडजेक्टिव होता है, किसी नाउन में जब हम एल वाई लगाते हैं तो वो एडजेक्टिव बनता है। अब आपको समझ में आया कि मैन यहाँ पे नाउन है और उसको मॉडिफाई करेगा कवर्डली, ये एडजेक्टिव बना। तो मेरा पॉइंट आपको समझ में आ रहा है। अगर आप ऐसा बोलेंगे he is a coward man, ऐसा बोल देंगे तो पता है क्या बन जाएगा, ए आया हुआ है मैन के लिए, ये नाउन है और कावर्ड उसको मॉडिफाई करने वाला एडजेक्टिव है, जबकि गलत हो गया। कावर्ड अपने आप में नाउन होता है, तो नाउन को नाउन कैसे मॉडिफाई कर सकता है? एडजेक्टिव करेगा ना, तो एडजेक्टिव होता है कावर्डली। क्या मेरा पॉइंट समझ में आ रहा है? सिंपल सा पॉइंट है, आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइए इसके अंदर, ठीक है। जैसे मैंने कहा she accuse her husband of being a लिखा हुआ है, अबे अ लिखा है तो आगे नाउन चाहिए ना, तो कावर्ड नाउन होता है, क्या दिक्कत है। अगर आपको आगे मैन भी लिखना है, मान लो एग्जाम्पल के तौर पे, अब आपको पता है कि ये आर्टिकल अब आया है मैन के लिए, और कैसा मैन, अब कावर्ड नहीं, एडजेक्टिव की रिक्वायरमेंट है, और एडजेक्टिव में एल वाई लगा के बनाएंगे कावर्डली मैन। तो सिंपल दो स्टेटमेंट बोल रहा हूँ, या तो बोलेंगे ही इज़ अ कावर्ड, या बोलेंगे he is a cowardly man. ऐसा नहीं बोलेंगे he is a coward man, ये गलत है। क्लियर? पक्का? चलें हंड्रेड परसेंट। अगला आपके सामने है फ्री गिफ्ट। क्या है दोस्त ये फ्री गिफ्ट? अरे गिफ्ट तो ऑलरेडी फ्री होता है ना, कोई चीज़ मैं आपको अपनी मर्जी से अपनी श्रद्धा से दे रहा हूँ ना यार, आपसे पैसे नहीं ले रहा हूँ, मतलब मैं क्लास की बात नहीं कर रहा हूँ, किसी भी एक्स वाई जी कंडीशन की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो फ्री गिफ्ट, ठीक है, तो दोनों टर्म एक साथ नहीं आएंगे। गिफ्ट ऑलरेडी फ्री का होता है, आपके पैसे खर्च उसमें नहीं होते हैं, बाहर से आता है, दूसरे की जेब से आता है, तो वो गिफ्ट ऑलरेडी ही फ्री है, इसलिए I have a gift for you, ना कि फ्री गिफ्ट फॉर यू, ये गलत है। अगला है blunder mistake, most most important है। ब्लंडर का मतलब ही होता है बिग मिस्टेक, ब्लंडर का मतलब ही होता है बहुत बड़ी भूल, तो उसके आगे मिस्टेक लिख के आप और बहुत बड़ी भूल कर रहे हैं, उससे भी ज़्यादा बड़ी भूल कर रहे हैं। तो ब्लंडर मिस्टेक कोई टर्म नहीं है, आप सिंपल बोलेंगे it is a blunder. It is a blunder का मतलब it is a big mistake, a stupid और केयरलेस मिस्टेक। जैसे I made a blunder mistake बहुत बार मैंने बोलते हुए सुना है, गलत है जी। I made a blunder या I made a mistake, I made a blunder या फिर I made a mistake या फिर I made a big mistake, लेकिन I made a blunder mistake it is grammatically incorrect. So I made a blunder by getting his name wrong, गलत नाम ले दिया भाई उसका। अगला है फाइनल आउटकम और एंड रिजल्ट। आज का हमारा लास्ट है और ये शब्द भी कुछ ऐसा ही लग रहा है ना, फाइनल आउटकम। अरे आउटकम अपने आप में ही फाइनल होता है, आखिरी का नतीजा, आखिरी में आया हुआ नतीजा, कॉन्क्लूजन होता है आउटकम। तो उसके साथ फाइनल लगा के उसे तुम और एग्जैजरेट क्यों कर रहे हो और बढ़ा चढ़ा क्यों रहे हो? ऐसे रिजल्ट अपने आप ही आखिरी में ही तो आता है यार, सारी चीज़ों के बाद होता है ना रिजल्ट। तो एंड रिजल्ट बोलना ज़रूरी है क्या? नहीं ना। तो इसलिए आउटकम के साथ फाइनल नहीं, रिजल्ट के साथ एंड नहीं, ये टर्म गलत है। आप सिंपल बोलेंगे आउटकम ये निकला, मतलब रिजल्ट ये निकला। ऐसा नहीं बोलेंगे फाइनल आउटकम ये निकला या एंड रिजल्ट ये निकला, गलत है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, या तो आउटकम या रिजल्ट, ये वाली टर्म नहीं होती है। It is too early to predict the outcome of the meeting, बहुत जल्दी है कि हम प्रिडिक्ट करें कॉन्क्लूजन मीटिंग का, तो वो ऑलरेडी ही लास्ट में आएगा यार, फाइनल लिखने की ज़रूरत नहीं है। I hope आपको आज का सेशन बहुत अच्छा लगा होगा, नए आपने शब्द सीखे होंगे। बाकी एक पूरा कंप्लीट चैप्टर है, इस चैप्टर पे भी हम वीडियो बहुत जल्दी बनाएंगे, लेकिन ये कुछ करा दिए जो कि बार बार आते रहते हैं आते रहते हैं, तो I hope कि आपको ये बेनिफिशियल लगेंगे। बाकी इसकी पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel Tarun Grover English description में लिंक, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगी। उसके अलावा जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं अनअकैडमी प्लस पे भी टीच करता हूँ, तो वहाँ पे स्कॉलरशिप टेस्ट अनअकैडमी कंडक्ट करवा रहा है। ये बीस को होना था पहले, अब ये सत्ताईस को होगा, ट्वेंटी सेवन्थ को फेब को। और बैंक एग्जामिनेशन वाले बच्चे 10 बजे देंगे, SSC वाले 2 बजे और रेलवे वाले 5 बजे। तो सभी एग्जामिनेशन के बच्चे इस टेस्ट को दे सकते हैं और बहुत अच्छे अच्छे प्राइजेस को विन कर सकते हैं। एनरोल कर लीजिए। एनरोल करने के लिए वो अनलॉक कोड पूछेगा तो आप T triple five unlock code लगा दीजिएगा और डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक है, एनरोल कर लीजिए। और लाइव टेस्ट है, बढ़िया तरीके से परफॉर्म कीजिए और देखिए आप कहाँ स्टैंड करते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। I hope session अच्छा लगा होगा, चीज़ें समझ में आई होंगी। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत प्यार, टेक केयर।